अस्सलाम वालेकुम जी। In this lesson we are going to create another object using JSON Hoopy guides. तो ये हमारा मिल्क पैक एक एंड रिजल्ट होगा। तो let's see के इसका फर्स्ट स्टेप क्या है। तो हमारे पास फर्स्ट स्टेप है जी, create a rectangle and add a stroke. ठीक है जी, तो रेक्टेंगल यहाँ पे ड्रॉ करते हैं और उसको एक स्ट्रोक असाइन करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे already I have added the stroke और इसका फिल नहीं है, तो अगर आप जो ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं उसका फिल आप नन कर दें और उसका जो स्ट्रोक है उसको कोई भी कलर असाइन कर दें। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप पे हम क्या करेंगे, आ, यहाँ पे एक एंकर पॉइंट ऐड करेंगे और उसको टूवर्ड्स अप मूव करेंगे। ठीक है, तो एंकर पॉइंट कैसे ऐड किया जाता है, मैं यहाँ पे इस ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन कर रहा हूँ, pen tool को ले रहा हूँ और जैसे ही मैं इस लाइन पे आऊँगा तो आपको एक प्लस का सिंबल नज़र आएगा। It means to add an anchor point. मैं यहाँ पे एक पॉइंट ऐड करता हूँ। इस पॉइंट को मूव कैसे किया जाए, सो आप डायरेक्ट सिलेक्शन टूल लें और इस पॉइंट को आप अपने कीबोर्ड से भी मूव कर सकते हैं या आप अपने माउस की मदद से भी मूव कर सकते हैं। ठीक है, तो जी ये हमारे पास एक शेप ड्रॉ हो गई, इसको हम यहाँ पे साइड पे प्लेस कर लेते हैं। इसके बाद we need another rectangle जो कि हम इसके साथ प्लेस करेंगे। तो इसकी जो विड्थ है वो थोड़ी सी ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू ये जो हमने पहले एक शेप ड्रॉ की है। तो यहाँ से हम एक और शेप ड्रॉ कर लेते हैं जिसकी विड्थ थोड़ी सी ज़्यादा है। ठीक है जी, उसके बाद हम वापस आते हैं, थर्ड स्टेप देखते हैं। एक और हम रेक्टेंगल प्लेस कर रहे हैं और उसको एंकर पॉइंट्स की मदद से डायरेक्ट सिलेक्शन टूल लेके कुछ इस तरह से हमने एडजस्ट करना है कि उसका ये जो टॉप कवर है उसको इस जगह पे प्लेस करेंगे। ठीक है, इसको थोड़ा सा कम कर लेते हैं। इसी को मैं कॉपी कर रहा हूँ, इसको हम यहाँ पे इसके टॉप पे प्लेस करते हैं। ठीक है, और इसको यहाँ पे नीचे लेकर आते हैं और अपने एंकर पॉइंट्स को मूव करते हैं। तो एंकर पॉइंट्स को मूव करने के लिए we need direct selection tool. इन दोनों पॉइंट्स को मूव करना है, तो मैं इन दोनों की सिलेक्शन कर रहा हूँ और इसको हम मूव करते हैं इधर। ठीक है जी, इसको एक स्टेप नीचे, थोड़ा सा नीचे भी ले आते हैं, वापस लेके जाते हैं। सो जहाँ पे आपको इसकी पोजीशन सही लगे वहाँ पे आप इसको स्टॉप कर सकते हैं। ठीक है, so I think this is the good position. So दोबारा से हम स्ट्रोक वाले पैनल में आ रहे हैं और यहाँ से इसकी जो लिमिट है इस लिमिट को थोड़ा सा कम कर लेते हैं ताकि आपको ये जो ऊपर शार्प कॉर्नर्स नज़र आ रहे थे वो आपको कॉर्नर्स नज़र ना आए। बिल्कुल ऐसे ही हम इन दोनों शेप्स की भी लिमिट कम कर लेते हैं।
ठीक है, तो यस, यहाँ पे हमें थोड़े से डिफरेंट चीज़ें नज़र आ रही हैं, इसको एडजस्ट करके देखते हैं। इसको ऊपर ही ले आते हैं, इसकी जो लिमिट है उसको टू रखते हैं और इस एंकर पॉइंट को थोड़ा सा मूव कर लेते हैं टुवर्ड्स आउट, और इसकी जो लिमिट है उसको मज़ीद कम करके देखते हैं। ठीक है, we need to adjust this point. जो इसका एंकर पॉइंट है इसको थोड़ा सा नीचे मूव करते हैं। Now this is a good position. इसको भी थोड़ा सा नीचे मूव कर लेते हैं। ठीक है, और इस पूरे ऑब्जेक्ट को एक दो पॉइंट्स नीचे मूव कर लेते हैं। राइट, सो ये हमने अपनी जो शेप है उसको एडजस्ट कर लिया। इसके बाद वापस आते हैं और नेक्स्ट हमारे पास है जी add a black rectangle to the top of the carton. तो यहाँ पे एक ब्लैक रेक्टेंगल ऐड करते हैं। तो मैं यहाँ पे दोबारा शेप्स में जा रहा हूँ और यहाँ पे हम लोग एक ब्लैक रेक्टेंगल ऐड कर लेते हैं। ठीक है, इसकी जो लिमिट है कॉर्नर्स की उसको हम वापस ले जाते हैं ताकि हमें ऊपर शार्प कॉर्नर्स मिलें, और इसको हम एक जो फिल है वो एक कलर असाइन कर लेते हैं। ठीक है, अगर आप इसको मज़ीद एडजस्ट करना चाहते हैं तो आप इसको यहाँ से मज़ीद एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है जी, उसके बाद वापस आते हैं और यहाँ से आके देखते हैं कि what is the next step. तो हमने यहाँ पे एक ट्राइंगल ऐड करना है टू शो अ डेप्थ। तो ट्राइंगल कैसे ऐड होगा जी? This is not looking great but this is good. वापस इस शेप को सेलेक्ट करते हैं और इसकी जो लिमिट है उसको इंक्रीज़ करके देखते हैं। Now I think this is good, yes. ठीक है, so let's go with it. तो यहाँ पे हमने एक ट्राइंगल ऐड करना है to give it the more depth. तो ट्राइंगल ऐड करने के लिए हम लोग pen tool से भी एक ट्राइंगल ड्रॉ कर सकते हैं। For example we can create a triangle, यहाँ पे एक ट्राइंगल ऐड कर लेते हैं। ठीक है, इसको यहाँ से स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे लेके जाते हैं, यहाँ पे इसको क्लोज़ कर लेते हैं, इसको फिल असाइन करते हैं और इसको नीचे मूव कर लेते हैं। ठीक है, इसका जो ये वाला पॉइंट है इसको हम लोग थोड़ा सा पीछे मूव कर लेते हैं।
So this is how you can create the shapes. मज़ीद आप इसके जो डिस्टेंसेस हैं इनको मज़ीद फिक्स कर सकते हैं, ठीक है जी। सो, वापस आते हैं और देखते हैं कि what is the next step. तो इसको एक ब्राउन कलर असाइन करते हैं। Add a fill to each panel to give it some added dimensions, ठीक है जी। सो, यहाँ पे डार्क है, यहाँ पे कलर इस कलर से लाइट है और यहाँ पे बिल्कुल लाइटेस्ट है। तो इस शेप को एक कलर असाइन करते हैं, that is going to be a brown colour, a very dark brown colour, ठीक है जी। इस शेप को असाइन करते हैं, इसका हम हेक्स कोड कॉपी कर लेते हैं और उसका थोड़ा सा लाइट वेरिएंट जनरेट करते हैं। सो मैं इस कलर को ओपन कर रहा हूँ, इसकी शेप को, और यहाँ से इसका जो हेक्स कोड है इसको कॉपी कर रहा हूँ। इस शेप को क्लिक करते हैं, इसके फिल में जाते हैं, यहाँ पे जाके पेस्ट करते हैं, ठीक है। सो let's see हमारे पास कहाँ पे है। इसके बाद मैं इसको थोड़ा सा ऊपर मूव कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद इस शेप को सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे उसी हेक्स कोड को कॉपी करते हैं और इसको मज़ीद और लाइट कर लेते हैं, ठीक है जी। सो ये रिजल्ट्स हमें चाहिए थे। आ, इसके बाद हमने एक और रेक्टेंगल क्रिएट करना है और उसको ऐड करना है इस वाली शेप के अंदर, ठीक है। तो ये कैसे ऐड होगा, ये हम लास्ट जो हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया था बर्डी वाला, उसके अंदर भी हमने इसको एक्सपेरिमेंट किया था। इसको थोड़ा सा मज़ीद डार्क करते हैं, इसको थोड़ा सा मज़ीद लाइट करते हैं, ठीक है। एक यहाँ पे रेक्टेंगल ड्रॉ करते हैं, इसके फिल को नन करते हैं और इसका जो कलर है उसको ये वाला डार्क ब्राउन कलर असाइन करते हैं, और maybe more dark than this, sorry, इसको असाइन करेंगे, ठीक है, और इसको मज़ीद डार्क कर लेते हैं। इसको कॉपी करते हैं, इस ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन करते हैं और यहाँ पे इसका मोड चेंज करते हैं, that is draw inside mode, और इसको हमने कॉपी किया था तो हम यहाँ पे पेस्ट करते हैं, ठीक है। तो इसको यहाँ पे मूव कर लेते हैं, ठीक है जी। इसके बाद वापस आते हैं, देखते हैं कि what is the next step. यहाँ पे कुछ लाइंस ऐड करनी है। सो लाइंस ऐड करने के लिए आप लोग pen tool से भी लाइंस ऐड कर सकते हैं या आप लोग लाइन टूल का भी यूज़ कर सकते हैं। So let's use the line tool. मैं क्लिक कर रहा हूँ और ड्रैग कर रहा हूँ, शिफ्ट को प्रेस करूँगा तो बिल्कुल हॉरिजॉन्टल लाइन ये ड्रॉ करेगा।
इसको हम एक स्ट्रोक असाइन कर लेते हैं, that is going to be something ten points. ठीक है, इसी को मैं कॉपी कर रहा हूँ, और अगर आप चाहते हैं कि जो मैंने नेक्स्ट लाइन कॉपी की है सेम डिस्टेंस पे एक और ऑब्जेक्ट यहाँ पे भी पेस्ट कर दिया जाए, तो मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल डी प्रेस करूँगा तो सेम डिस्टेंस के साथ उसने उसी स्टेप को रिपीट किया इस वाली लाइन के साथ। ठीक है, so we have created the three lines. इसके बाद अगर हम इन लाइंस को, इनके एजेस को थोड़ा सा राउंड करना चाहते हैं तो मैं स्ट्रोक्स वाले पैनल में जा रहा हूँ और यहाँ से इसका जो कैप है उसको मैं राउंड कर देता हूँ। ठीक है, इनको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। ठीक है जी, उसके बाद हमने एक और यहाँ पे ट्रायंगल ऐड करना है to give it a more shading and depth. तो वापस जाते हैं और यहाँ पे आके एक और ट्रायंगल ऐड करते हैं। ठीक है, ज़्यादा बेहतर है कि हम इसको ड्रॉ इनसाइड कर लें। तो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, इसको कॉपी कर रहा हूँ, इस शेप की सिलेक्शन करता हूँ, इसका मोड यहाँ से चेंज करता हूँ, पेस्ट कर रहा हूँ और इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और इसको मूव कर लेते हैं। ठीक है, so this is more easy. इसको यहाँ हम डिलीट कर लेते हैं। ठीक है, और ये जो शेप है इसको हम थोड़ा सा मज़ीद छोटा कर लेते हैं। ठीक है, और ये जो हमारे पास अंदर वाला रेक्टेंगल है, ट्राइंगल है, इसका जो कलर है वो मज़ीद डार्क कर लेते हैं। ठीक है, so this is how you can create the shadings और you can create multiple objects. तो इसके बाद we have the desired object जो कि हम क्रिएट करना चाहते थे। सो, आप लोग ऐसे ही बाकी ऑब्जेक्ट्स के साथ भी प्ले कर सकते हैं। So let's play with your favourite object. See you in the next lesson. Thank you so much.